दोस्तों दुनिया में किसी भी इंसान के द्वारा financial freedom हासिल करने के लिए उसकी financial education का मजबूत होना सबसे ज़्यादा जरूरी होता है और experts की अगर माने तो financial education को बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका है किताबे पढ़ना यही वज़ा है कि दुनिया में बहुत सी किताबे इस टॉपिक के ऊपर लिखी जाती है और American लेखक Robert Kiyosaki के द्वारा लिखी गई Rich Dad Poor Dad नाम की किताब भी दुनिया के उनी किताबों में से एक है जिसे बहुत से लोग लाइफ में अपना गोल अचीव करने और काम्याभी हासिल करने के लिए पढ़ते हैं तभी तो financial education के मामले में इसको दुनिया के सबसे फेमस किताबों में शुमार किया जाता है और आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको इसी बुक की ही समरी बताने वाले हैं तोस्तों Rich Dad Poor Dad किताब की कहानी लेखक Robert Kiyosaki की अपनी खुद की लाइफ स्टोरी पर आधारी थै इस किताब में वो अपने दो पिताओं के बारे में लिखते हैं जिनमें एक उनके असली पिता है जिनको उन्होंने पूर डैट का टाइटल दिया है और दूसरे उनके मुह बोले पिता है जो की असल में उनके एक दोस्त के पिता है और उनको उन्होंने किताब में Rich Dad का टाइटल दिया है दरसल उनके असली पिता बहुत ही ज़्यादा पढ़े लिखे और हार्ड वरकिंग इंसान है जो की पेशे से एक टीचर होने के साथ ही फाइनेंशल ही काफी कमजोर है इसलिए रॉबर्ट किताब में उन्हें पूर डैट कहकर बुलाते हैं वहीं दूसरी तरफ उनके मुह बोले पिता सिर्फ आठवी क्लास तक पढ़े हैं लेकिन फाइनेंशल एजुकेशन स्ट्रॉंग होने की वज़ा से वो अपने शहर के सबसे बड़े और सबसे अमीर बिजनसमेंस में शुमार किये जाते हैं इसलिए रॉबर्ट किताब में उन बिज़ा अमीर बने रहने के लिए बहुत ही जरूरी होती हैं और रॉबर्ट के रिच डैट के द्वारा बताये गए 6 लेसंस दुनिया के किसे भी इनसान को अमीर और काम्याब बना सकते हैं फिर चाहे वो इनसान कितना ही कम पढ़ा लिखा क्यों नहों तो चली अब हम इंपोर्टन्ट लेसंस के बारे में बताते हैं वैसे इस टॉपिक का आइडिया मुझे कूकू FM मोबाईल अब पर आडियो बुक सुनते हुए आया था और यहां आप भी हजारों बुक्स का एकसेस सिर्फ एक बुक के प्राइज में पास सकते हैं हाला कि आगे हम इसके बा के सरकल में फसे हुए हैं और वे इस सरकल को रैट रेस का कर बुलाते हैं दरसल आज दुनिया के ज़्यादातर लोगों की जिन्दगी का मकसद सिर्फ अच्छी कॉलेज में पढ़ाई करना अच्छी नौकरी ढूड़ना शादी करना और फिर जिन्दगी भर अपनी सैलरी स घरवकार जैसे चीजों के लोन भरते रानाई बन गया है लोगों को इस बात का एसास ही नहीं होता कि इस तरह के लाइफ में वे महनत तो सबसे ज़्यादा करते हैं लेकिन उनकी महनत का फायदा किसी और को ही होता है असल में बहुत से लोग इस रैट रेस का हिस्सा बन कर नाखुश भी होते हैं लेकिन फिर भी अपने मन के डर लालच और जिम्मदारियों के वज़ा से वे मजबूरी में इसका हिस्सा बने रहते हैं रिजडाट काते हैं कि इनसान को सबसे पहले तो अपने डर को खत्म करके इस रैट रेस से बाहर निकलना चाहिए और फिर का पैसा ही आपको कमा कर दी लेसन नमबर टू कीपिंग मनी इस मोर इंपोर्टेंट दिन मेकिंग इट दोस्तों दुनिया में आपको ऐसे बहुत से स्पोर्ट्स मैन और सेलेब्रिटीज देखने को मिल जाएंगे जो कि एक समय तो काफी अमीर हुआ करते थे लेकिन आज उ इनिशल इलिटरिसी का एक्जांपल देते हुए काते हैं कि पूरी दुनिया में घर एक एसेट्स माना जाता है जबकि उनकी अनुसार घर कोई एसेट्स नहीं बल्कि एक लाइबिल्टी होता है क्योंकि एसेट्स तो वो होता है जो आपके पैसे को समय के साथ-साथ और भी ज़्यादा बढ़ा देता है जबकि घर के मामले में आपको कई साल तक उसकी EMI और लोन चुकानी पड़ती है जिसके चलते आपकी जेब में पैसा आता नहीं बल्कि सिर्फ जाता है यानि कि रिच डाड सिर्फ उन चीजों को एसेट्स मानते हैं जो कि आपको घर बैठे प सिर्फ पैसा कमाना ही काफी नहीं होता बल्कि पैसे को कमा कर उसको मेंटेन और ग्रो कैसे किया जाए यह सीखना सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट होता है वेल लेसन नंबर थ्री पे बढ़ें उससे पहले हम आपको बताना चाहते हैं कुकु एफेम एप के अंदर आप हर द लेसन नंबर थ्री गेट इन यॉर बिजनस एलॉंग वित यॉर जॉब दूस्तों दुनिया में जब किसी इनसान को उसकी पसंदीदा जॉब मिलती है तो वो पुरी जिन्दगी उसी को करने का मन बना लेता है और फिर बिना कुछ सोचे समझे अपनी पुरी लाइफ वो उसी जॉब को करने में बिता देता है रिजडाट कहते हैं कि दुनिया का कोई भी इनसान अगर चाहे तो अपनी जॉब के साथ ही वो कोई दूसरा काम भी कर सकता है और बिना अपनी जॉब को छोड़े वो एक नए बिजनस एमपायर का किंग बन सकता है अब इस बात को समझने के लिए हम दुनिया की सबसे बड़ी फास्ट फूड चैन मेकड़नौल्स के फाउंडर रे क्रॉक का एक्जामपल ले लेते हैं अगर हम लोगों में से किसी से भी यह सवाल पूछा जाए कि रे क्रॉक किस बिजनस से पैसा कमाते हैं तो फिर हम लोगों में से सभी लोगों का यह जवाब होगा कि फास्ट फूड बिजनस से लेकिन असल में दोस्तों रेक रॉक का मुख्य बिजनस फास्ट फूर्ड नहीं बलकि रियल स्टेट है क्योंकि मेकड़नॉल्ड्स के बिजनस को बड़ा करते करते वे आज पूरी दुनिया के अंदर सबसे बड़े रियल स्टेट ऑनर बन चुके हैं यानि कि फास्ट फूर्ड बिजनस करते करते ही उन्होंने रियल स्टेट का एक ऐसा अंपायर खड़ा कर दिया है जो कि आज उन्हें सचमेयमीर बनाता है इसी तरह से एक आम आदमी भी अपनी जॉब को करने के साथ ही कुछ ऐसे एसे एसे और सोर्स ऑफ इंकम क्रियेट कर सकता है जो कि उसको पैसे कमा कर भी दे और दोस्तों इसके लिए राइटर के द्वारा कुछ एक्जामपल भी दिये गए हैं जिनमें की बिजनस शुरू करना, स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना, रियल स्टेट में पैसा लगाना और मुनाफ़ा देने वाले प्रॉपर्टिस को खरिदना शामिल है इनमें से कोई भी एक तरीका अपना कर आप अपने लिए एक नई सोर्स आफ इंकम बना सकते हैं यहां तक कि रिच डैट तो हर एक व्यक्ति को ऐसा करने की सलाह देते हैं, क्योंकि ऐसा करने पर ही इंसान सच में अमीर बनता है दोस्तों इस लेसन में रिच डैट टैक्स की हिस्ट्री बताते हुए यह कहते हैं, कि टैक्स असल में अमीर और गरीब के बीच मौझूद फर्क को खत्म करने के लिए बनाया गया एक सिस्टम था यानि शुरुवात में सिर्फ अमीर लोगों पर ही टैक्स लगता था और फिर टैक्स के उन पैसों को गरीबों की सुविधाओं में खर्च किया जाता था लेकिन समय के साथ धिरे धिरे मिडल और अपर मिडल क्लास पर भी टैक्स लगना शुरू हो गया और आज की अगर बात करें तो यह मामला पूरी तरह से उल्टा हो चुका है क्योंकि आज अमीर लोग अपने दिमाग और चालाकी का इस्तमाल करके खुद को टैक्स देने से बचा लेते हैं और सरकार के खाते में जो सबसे ज़्यादा टैक्स जमा होता है वो मिडल और अपर मिडल क्लास के द्वारा ही जमा किया जाता है बड़े बड़े अमीर बिजनसमेन और उत्योग पती पहले पैसा कमाते हैं फिर अपनी सभी जरूरत वक फाईसों को पूरा करने के लिए वो उस पैसे को खर्च करते हैं और लास्ट में अगर कुछ बसता है तो उस पैसे से वे टैक्स बरते हैं जबकि वहीं मिडल और अपर मिडल क्लास के लोग पैसा कमाने के साथ ही टैक्स भी भरते हैं और फिर अंत में जो कुछ बसता है उसको वह अपने उपर खर्च करते हैं दुसकों जेफ बेजोस, पिल गेट्स, मार्क जगरबर्ग, इलोन मस्क और भारत की अगर बात करें तो धीरोबाई अंबानी, शीव नडार और अजीम प्रेम जी ये कुछ ऐसे नाम है जो कि दुनिया के अंदर एक ऐसा बिजनस या फिर कहें कि ऐसा आइडिया लेकर आए, जिसके बारे में इन से पहले किसी ने भी नहीं सोचा था और अपने उसी रिवलुशनरी आइडिया से इन लोगों ने पैसे को इन्वेंट किया है इससे पहले कि मार्केट में मौजूद किसी भी आवसर को कोई और व्यक्ति रोण पाता, इन लोगों ने उस आवसर को खोजा और उस पर तुरंथी आक्शन लिया इसलिए कहा जाता है कि इन लोगों ने पैसा कमाया नहीं बल्कि उसको इन्वेंट किया क्योंकि ये दुनिया में उन चीजों को लेकर आए जो कि यहां पहले से मौजूद नहीं थी इसी तरह आपको भी सिर्फ पैसा कमाने के बारे में नहीं बल्कि पैसे को इन्वेंट करने के बारे में भी सोचना चाहिए दोस्तों अमेरिका में ना जाने कितने ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि मेकड़नौल्ड के ही प्राइज में उससे कहीं ज्यादा बहतर बर्गर बना कर बेचते हैं लेकिन अपने किसी प्रोडक्ट या आइडिया को बड़े अस्तर पर किस तरह सी बेचा जाता है इसकी समझ हर एक इनसान को नहीं होती तभी तो वो मेकड़नौल्ड से अच्छा बर्गर बनाने के बावजूद भी उसको सिर्फ एक लिमिटेड एडिया या फिल निम्टेड क्वांटिटीज में ही बेच पाते हैं जबकि मेकड़नौल्स पुरी दुनिया के अंदर बिना किसी लिमिट के अपने बर्गर बेचता है असल में इस लास्ट लेसन के जरिये राइटर हमें यह समझाते हैं कि अमीर इनसान कभी भी नई चीजों और नई स्कल्स को सीखना बंद नहीं करता है और इसी आदत की वज़ा से ही उसको हमेशा यहाँ पता होता है कि अपने प्रोडक्ट या अपने आइडिया को दुनिया में बड़े लेवल पर किस तरह से बेचा जाता है और दोस्तों बीजी रहते हुए आप भी बहुत कुछ सीख सकते हैं कोकू एफएम एप के जर्गे जो कि डेफिनेटली आपके नॉलेज को कई गुना बढ़ा देगा पस आपको डिस्क्रिप्शर में दियेगा लिंक से जाकर लेज 20 कोपन का इस्तमाल करना है और फिर आपको एक साल का सब्सक्रिप्शन 399 में नहीं बलके सिर्फ 319 रुपे में मिल जाएगा जो कि हर दिन सिर्फ 87 पैसे के आसपास होता है बहराल हमारी आज की इस वीडियो में बस इतना ही था यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा आपका बहुमुले समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद